आज मैं कोलगेट और डिश जेल की एक ऐसी रेमेडी आपके साथ शेयर करूंगी जो आपके किचन में बहुत काम आने वाली है। तो आज मेरा रिफाइंड का केन ख़त्म हो चुका था, तो मैंने कहा क्यों ना एक पैकेट रिफाइंड लेके आया जाए। तो उसे मैंने जैसे ही बॉटल में ट्रांसफ़र करा, उसके बाद जैसे ही इसका रैपर मैं फेंकने जा रही थी तो मेरी फ्रेंड ने मुझे बोला कि ठहरो, तुम ये क्या कर रही हो, इसका जो रैपर है वो बहुत ही काम का है। उन्होंने मुझे कहा कि जो रिफाइंड का रैपर होता है वो हमारे किचन में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा ऑयल लगा होता है। तो इसके अंदर तुम अपना बचा हुआ जो गूंधा आटा होता है उसको रख सकती हो। इससे जो आटा होता है वो लंबे समय तक सही रहता है, वो काला नहीं पड़ता है और ऑयल के कारण जो इसकी सॉफ्टनेस होती है वो बरकरार रहती है, बिल्कुल भी ड्राई आटा नहीं होता है। तो इसके बाद जब भी तुम रिफाइंड का रैपर फेंकने जाओ तो उससे पहले उसको ऊपर से कट करके उसके अंदर अपने आटे को स्टोर करके रख सकती हो। हमारे गैस के जो ऑन ऑफ के बटन होते हैं वो बहुत ज़्यादा काले पड़ जाते हैं और आपने देखा होगा उनमें काफ़ी मोटी सी परत जमने लगती है डस्ट की, और इसको साफ़ करना थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है। चाहे हमारे बर्नर होते हैं तो बर्नर भी कुछ टाइम बाद क्या होता है उनकी जो फ्लेम होती है वो बहुत कम जलने लगती है। तो मैं इसका एक सिंपल सा हैक आपके साथ शेयर करूँ जो मैं यूज़ करती हूँ। जो हमारे पुरानी टैबलेट्स होती हैं उसका यूज़ मैं यहाँ पे करती हूँ। उसको मैं साइड से एकदम बारीक साइज से कट कर लेती हूँ। जब ये बारीक सा कट हो जाता है तो ये काफ़ी ज़्यादा नुकीला हो जाता है और इसी नुकीले से मैं अपने गैस के जो बर्नर होती है उनको क्लीन करती हूँ। इससे उसके जो होल्स होते हैं उसको खोलती हूँ। इससे होल्स खोलने से क्या होता है, जो आपकी बर्नर की लौ होती है वो हमेशा तेज़ रहती है और उसकी जो आंच होती है वो कभी भी कम नहीं होती है। और जो बचा हुआ दवाई का रैपर होता है उसको दोस्तों मैं इस तरीके से ऑन ऑफ के बटन्स होते हैं उनको क्लीन करने में यूज़ करती हूँ। इससे बटन के जो चारों ओर लगी हुई चिकनाहट होती है वो सारी दूर हो जाती है इससे। आप चाहें तो यहाँ पे पुराने टूथब्रश का यूज़ भी कर सकते हैं, उसमें सोडा लगा के उसे क्लीन कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। और इसी तरीके से मैं अपने सारे बटन्स को क्लीन कर लेती हूँ। तो मेरी नेक्स्ट टिप है मानसून के महीने को लेकर। अक्सर जो हमारे मानसून के महीने में जो मसाला दानी होती है, मिर्च होती है, हल्दी होती है, वो नीचे से जमने लगती है, उसमें फफूंदी सी जमने लग जाती है, वो एकदम उसके गांठे सी बनने लग जाती है जैसे पत्थर होता है। तो इन सबसे बचने के लिए आपको क्या करना है, टाइम टू टाइम आपको स्पून की हेल्प से अच्छे से अपने मसाले को चलाते रहना चाहिए नीचे से। इससे क्या होगा, इसमें गांठें नहीं बनेंगी। तो आप क्या करेंगे कि खासकर मानसून के महीने में हर चार से पाँच दिन बाद अच्छे से मसाले को चलाइए। इससे देखेंगे कि जो मसाले में है वो कभी भी गांठें नहीं बनेगी और आपका जो मसाला है वो मानसून के महीने में ख़राब भी नहीं होगा।
तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा क्लीनिंग सोल्यूशन तैयार करने जा रही हूँ, जिसमें आपको लगेगा तीन से चार चम्मच के करीबन विम जेल, या आप यहाँ पे डिश जेल भी बोल सकते हैं, वो आपको ले लेना है एक बोल में। उसके बाद आपको एक चम्मच के करीबन यहाँ पे कोलगेट लेना है, उसको भी आप इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है और एक पेस्ट इसका बना देना है। तो जब ये दोनों चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं दोस्तों, तो उसके बाद आपको इसके अंदर ऐड करना है खाने का सोडा, जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं, एक चम्मच के करीबन। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसके अंदर एक से दो ग्लास पानी डालेंगे और ये बहुत ही कमाल का सोल्यूशन है आपके किचन के लिए, घर के लिए। जब ये सोल्यूशन आपस में मिक्स हो जाए दोस्तों, तो उसके बाद आपको क्या करना है, इसे किसी बॉटल में डाल दीजिए, किसी खाली बॉटल या जूस की बॉटल्स होती है उसमें आप फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद ये सोल्यूशन बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। एक से दो महीने तक ये सोल्यूशन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। किचन की क्लीनिंग में ये बहुत अच्छे से काम करता है। ये आपके घर के चिकने बर्तन हो गए, कैबिनेट्स हो गए, फ्रिज हो गए, घर की टेबल्स हो गई, खाने की टेबल्स हो गई, उसको क्लीन करने में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। इससे आप अपने स्टील के अप्लाइंसेस को भी क्लीन कर सकते हैं, उसमें एक नई चमक आएगी। जब हम टूथपेस्ट उसके अंदर ऐड कर लेते हैं तो वो एक नई शाइन और एक नई चमक लेके आता है आपके बर्तनों में, अप्लाइंसेस में। इसका यूज़ आप किचन के गैस स्टोव को क्लीन करने के लिए कर सकते हैं, रेफ्रिजरेटर को क्लीन करने के लिए कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का है और एकदम सस्ते में ये सोल्यूशन बन के रेडी हो जाता है। मार्केट के सोल्यूशन से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और इफ़ेक्टिव भी होता है।
तो
नेक्स्ट है, जब हमें किसी बड़े बर्तन में छोटी छन्नी का यूज़ करना होता है तो हम उसे छान नहीं पाते अच्छे से, क्योंकि वो बार बार नीचे गिरती है। तो एक सिंपल सा तरीका ये है दोस्तों कि आपको कोई सा भी बड़ा कड़छी ले लेनी है, उसके ऊपर इस छन्नी को रखना है। उसके बाद अगर आप छानेंगे तो आपको बार बार छन्नी को पकड़ने की ज़रूरत भी नहीं होगी और ये बहुत अच्छे से छान लेगी। तो प्लीज़ आज मुझे कमेंट सेक्शन में दोस्तों ये ज़रूर बताइएगा कि कौन सी वाली टिप्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई।